Hello friends, welcome to my channel. आज हम full flared A line kurti बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने 2.5 मीटर फैब्रिक लिया है, ये कॉटन का है। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है। ये इसकी लेंथ है और ये इसकी विड्थ है। तो अभी हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करना है। तो इस तरह से उठाते हुए हमें इसे फोल्ड करना है, अच्छे से फोल्ड करना है, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड है 18 इंच का। और इसकी जो लेंथ है कुर्ती की वो हमने 42 इंच ली है। और इसमें से स्लीव्स के लिए हमने कपड़ा अलग कर लिया है। तो अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। अब यहीं से हम आर्मोल लेंगे। तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है। तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। अभी ऊपर से हम कमर की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ 14 इंच। और ऊपर से ही हम हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ 20 इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है। तो मैं ले रही हूँ 9 इंच। अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी इस पॉइंट को हम क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे नीचे बॉटम तक। इस तरह से इसे हमें ए लाइन शेप में ड्रा कर लेना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इसका हाफ लेंगे और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 3 इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ 5 इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ 4 इंच। उसके बाद हम राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी हम राउंड शेप दे देंगे।
तो इस तरह से हमने मार्किंग कर ली है। अभी हम Cutting करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से Cutting करेंगे। तो हमने Cutting कर ली है। अभी यहाँ पर जो साइड में कपड़ा है इसे उठाते हुए हम इस तरह से रखेंगे। देखिए सीधी वाली साइड हमें तिरछी वाली साइड से मिलानी है, तो इसे हमें इस तरह से रखना है यहाँ पर। और यहाँ पर वन इंच तक का कब मार्जिन रखना है हमें। देखिए वन इंच है आ रहा है, उतना ही चौड़ाई रखेंगे ऊपर से और एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। तो इस तरह से साइड से जो निकला हुआ कपड़ा रहता है उसकी ही हम कलियाँ यहाँ पर अटैच करेंगे। ये देखिए ये चार कलियाँ हैं और ये कुर्ती के भी चार पार्ट है। तो ये हमारी यहाँ पर इस तरह से अटैच हो जाएंगी और इसे हम वेस्ट से ही अटैच करेंगे। जहाँ पर हमारा कमर का साइज़ है वहीं से ही हम इसे अटैच करेंगे। अब यहाँ पर नीचे से हमें राउंड शेप देते हुए इसे अच्छे से कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब यहाँ पर भी हम थोड़ा सा तिरछा है उसको भी हम सीधा कट करेंगे। तो इस तरह से हमने चार कलियाँ कट कर ली है। तो ये हमारी इस तरह से यहाँ पर अटैच होंगी। अभी जब हम इसका घेरा देखेंगे तो ये हमारा फोर फोल्ड में ट्वेंटी सेवन इंच का आ रहा है। तो ट्वेंटी सेवन इंटू फोर करेंगे तो वो हमारा वन ज़ीरो एट आता है, मतलब एक सौ आठ इंच का ये हमारा टोटल कुर्ती का घेरा बन जाएगा। तो अभी हम इन कलियों को साइड में रख देंगे, इन्हें हम बाद में अटैच करेंगे। अभी इसमें से हमें बैक पार्ट को साइड में रख लेना है और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेना है। और उसके बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की Cutting कर लेनी है। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की Cutting कर ली है। अभी हम स्लीव्स की Cutting करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड हमने लिया है नाइन इंच का, जितना आपका आर्मोल है उससे ढाई से तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने ट्वेल्व इंच ली है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी यहाँ ओपन साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हल्का सा राउंड शेप दे देंगे इस तरह से। अभी यहाँ पर हम स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
और स्लीव्स की Cutting कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की Cutting कर ली है। यहाँ पर सेंटर में कट लगा लेंगे, इससे हमें स्लीव्स जॉइन करने में आसानी होगी। अभी स्लीव्स को ओपन करना है और यहाँ पर स्लीव्स की दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी Cutting कर लेनी है। तो हमने फ्रंट आर्मोल की Cutting कर ली है। तो इस तरह से ये हमने स्लीव्स की Cutting कर ली है। ये हमारे दोनों साइड के स्लीव्स है। अभी हम नेक के लिए स्ट्रिप कट करेंगे। तो इसके लिए ये हमने फैब्रिक लिया है, इसे हम फोल्ड करेंगे और फ्रंट पार्ट को हम इसके ऊपर रख देंगे। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है और नेक के शेप में इसकी Cutting कर लेनी है। तो इस तरह से हमने Cutting कर ली है। अभी यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने नेक के लिए स्ट्रिप कट कर ली है। अभी सेम इसी तरह से हम बैक पार्ट के लिए भी स्ट्रिप कट कर लेंगे। अभी हम इसे फ्रंट पार्ट में अटैच करेंगे। तो इसे हमें ओपन करते हुए रखना है और इसे हम राइट साइड में ही रखेंगे और इसके ऊपर स्ट्रिप को उल्टा रख देंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं और कट लगाने के बाद में हमें स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेना है। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है और अंदर की तरफ जो हमारी स्ट्रिप है बाद में हम इसे फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच कर लेंगे। इस तरह से ये हमने फ्रंट का नेक रेडी कर लिया है। अभी ये हम बैक नेक बनाएंगे। तो बैक नेक के लिए भी हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है। इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। उसके बाद हम इस स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे और बैक का नेक भी हम रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक नेक रेडी कर लिया है। अभी हम दोनों साइड्स में कलियां अटैच करेंगे। तो ये हमने चार कलियां कट की थी, इसमें से दो हम साइड में रखेंगे, दो फ्रंट पार्ट में अटैच करेंगे और दो बैक पार्ट में अटैच करेंगे। तो इस तरह से एक कली को लेंगे हम और यहाँ पर इसे रखना है। और यहाँ पर देखिए कली की जो सीधी साइड है, ये सीधी साइड है तो ये सीधी साइड हमें तिरछी वाली साइड से मिलानी है इस तरह से। उसके बाद हमें यहाँ पर वेस्ट में निशान लगाना है, जहाँ पर हमारा कमर का साइज़ है वहाँ पर निशान लगाना है। ये कली हमें कमर से ही जॉइन करनी है। उसके बाद इसे उल्टा रखेंगे और हाफ इंच के डिस्टेंस से सिलाई लगा देंगे। उसके बाद इसे सीधा कर लेना है और दूसरी साइड में भी हम कली को इसी तरह से अटैच करेंगे। वेस्ट में हमें एक मार्क कर लेना है और कली को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और हाफ इंच के डिस्टेंस से सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से हमने दोनों कलियों को यहाँ पर अटैच कर लिया है साइड में। तो देखिए इस तरह से नीचे का जो घेरा है वो हमारा बढ़ गया है। तो देखिए ये हमारा इस तरह से बॉटम का घेरा आएगा। अभी सेम इसी तरह से हमने दूसरे पार्ट में भी साइड की कलियों को अटैच कर लिया है। अभी हम इसे इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और उसके बाद हमें शोल्डर्स अटैच कर लेना है। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स की फ्रंट साइड हमें कुर्ती के फ्रंट साइड से मिला लेनी है। उसके बाद स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इस तरह से इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव भी हमें अटैच कर लेना है और स्लीव के बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने स्लीव्स को अटैच कर लिया है। उसके बाद हम इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और बॉटम में हम डबल फोल्ड कर देंगे।